हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Shweta. Welcome to my channel Shweta's kitchen and lifestyle. आज मैं एक बहुत ही आसान सी टिप्स आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिसके साथ आपका black forest cake काफ़ी खूबसूरत बनेगा। मैंने यहाँ डार्क कंपाउंड यूज किया है। मैंने 200 ग्राम डार्क कंपाउंड को इस तरीके से बारीक काट लिया है। गर्मी काफ़ी है इसलिए चॉकलेट पहले से ही मेल्टेड थी। माइक्रोवेव में मैंने 30 सेकेंड के लिए इसे गर्म कर लिया है। अब मैं इसे मिक्स करती रहूँगी तीन से चार मिनट तक। चॉकलेट को काफ़ी अच्छी तरीके से मैंने मिक्स कर लिया है। तीन से चार मिनट अगर इसे इसी तरीके से मिक्स करते रहेंगे तो इसमें साइन काफ़ी अच्छी आती है। अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए ये रूम टेम्परेचर पे आ चुका है। काफ़ी अच्छी साइन इसमें आ चुकी है। मैंने यहाँ एक थाली ले लिया है जिस पे मैं हाफ चॉकलेट को डाल दूँगी इस तरीके से। या तो हमें इसे इस तरीके से घुमाते हुए बराबर करना है या फिर पैलेट नाइफ की सहायता से इस तरीके से हमें बराबर कर देना है और एक पतला लेयर बना देना है। अब मैं इसे पाँच मिनट के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख दूँगी। आधी बची हुई चॉकलेट को भी मैं दूसरी थाली पे डाल रही हूँ और पैलेट नाइफ से इस तरीके से बराबर कर लेंगे। अब मैं इसे थोड़ा टैप कर दूँगी ताकि ये एकदम बराबर हो जाए। पाँच मिनट में ही हमारा चॉकलेट इस तरीके से सेट हो जाएगा। बहुत ही हार्ड नहीं करना है चॉकलेट को। इस तरीके से मैं अब स्क्रैपर की सहायता से धीमे धीमे इसके फ्लैक्स निकालूँगी। अगर आपको इससे मोटा चाहिए तो आप और कम टाइम रखें और उसके बाद इस तरीके से स्क्रैपर से करें। इसे हम हाथ से नहीं उठाएंगे, इसे हम स्पून की सहायता से या स्क्रैपर की सहायता से इस तरीके से प्लेट में रखेंगे और फिर उस प्लेट को हम फ्रिज में रख देंगे। अगर आपको लगे कि चॉकलेट थाली में जो है वो मेल्ट हो रही है, गर्मी का सीज़न है, अगर मेल्ट हो रही है तो आप थोड़ी देर के लिए इसे फिर से दो मिनट के लिए फ्रिज में रख दें। इसी तरीके से मैं प्लेट में निकालती जाऊंगी और इसे फ्रिज में रखती जाऊंगी। अगर आपको Chocolate Flakes थोड़ा मोटा चाहिए तो आप इसे कम देर तक फ्रिज में रखें और उसके बाद इस तरीके से इसे स्क्रैपर से मोटा-मोटा आप लंबा-लंबा निकाल लें। आप देख सकते हैं दो तरह के फ्लैक्स मैंने बना लिए हैं और इस तरीके से मैंने ब्लैक फॉरेस्ट के ऊपर इसे डाल दिया है। ये कम चॉकलेट में काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्स निकल के आते हैं और हम काफ़ी केक्स पे इसे डेकोरेट कर सकते हैं।